तोटल गलत है इजनसिया अभी अपना-पना काम कर रही है पाकिस्तानी जासू से संदीद क्या लग रहा है अभी इतनी जल्दी ये मामला दो राष्टों के बीच जुड़ा हुआ है इसमें जब तक प्रयाब साक्ष नहीं मिल जाते है कुछ भी कहना उचित नहीं जब एक बार वह जेल जा चुकी है उसके बाद बेल पर है अब उसके बाहर भ्हजने की जो विदिक प्रक्रिया है उससाब से करवाई चले तो इसके लिए पहले से कानून तय है अगर हमारा बॉर्डर पोरस है और उसके लिए कोई पासपोर्ट के आफशक्ता नहीं है तो इस तरह की चीजे लेकिन पाकिस्तानी नागरी को जिसके नहीं तो किसी के चेहरे पे तो कुछ लिखा नहीं अब पूस्ताश चलती रहें कि सर एटीस एटीस अपने रिकार्ड परपस के लिए भी पूस्ताश कर रहें तमाम एजंसिया अपना काम करती रहती है अगर अगर अगर